नमस्कार फ्रेंड्स, मैं गौरव Mishra academy Jabalpur के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम बढ़ रहे हैं Verbs के टॉपिक पर। Verbs के टॉपिक को आज हम कवर करेंगे। तो Verbs के टॉपिक में अगर हम बात करें तो पहले तो इनके क्लासिफिकेशन को हम जानेंगे, इसके बाद जानेंगे इनमें कितने तरीके के Verbs के टाइप्स होते हैं और उसके हिसाब से फिर हम जिस टॉपिक को आज कंटिन्यू करेंगे वो होगा एक्चुअली में modal Verbs. तो चलिए पहले देख लेते हैं कि Verbs एक्चुअली में क्लासिफिकेशन उनका कैसे किया जाता है। तो बात की जाए अगर Verbs के क्लासिफिकेशन की तो नॉर्मली इन्हें दो तरीके से ही रखा गया है, main verbs और auxiliary verbs. main verb की अगर हम बात करें तो हम जानते हैं, जैसे कि मैं कहता हूँ स्लीप, या फिर मैं कहता हूँ walk, jump, read, write. Normally हम जितने भी वर्ड्स ये जो देख रहे हैं आप एग्जाम्पल के तौर पर, ये सभी main verbs में डालते हैं इनको। क्यों क्यों भाई? ये सभी Verbs हमें ऐसे एक्शन के बारे में बताते हैं जो हम डायरेक्टली सब्जेक्ट से कनेक्ट कर पाते हैं। जैसे कि हालांकि इनकी हिंदी में इनकी बात करें तो सोना, चलना, कूदना, लिखना या पढ़ना। दूसरे तरीके से बात करें अगर हम auxiliary verbs में, तो auxiliary verbs में आप देख रहे होंगे कि प्राइमरी और मॉडल्स की बात की गई है। अब प्राइमरी Verbs की अगर मैं एग्जांपल दूं तो ये होते हैं बी, do, does या फिर डिड एक होता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूं जैसे कि is, am, are present tense में अगर यूज़ किए जा रहे हों तो, वहीं पर पास्ट टेंस में यूज़ किए जा रहे हों तो वॉज, वर। इसके अलावा हम बी के ही जो फॉर्म होता है have, has और हैड को देखते हैं। ये हो जाते हैं हमारे प्राइमरी auxiliary verbs. और वहीं पे बात करें अगर model Verbs की तो इसके एग्जाम्पल में हम देखते हैं कैन, मे, इन्हीं के पास्ट फॉर्म की बात करें तो कुड या फिर माइट, शैल और विल जो हम फ्यूचर टेंस में यूज़ करते हैं। इनके ही अगर हम पास्ट फॉर्म की बात करें तो शुड होता है और वुड होता है। इसके अलावा और भी हैं जैसे कि ऑट टू, यूज टू, इन इस तरीके से हम सभी model Verbs में रखते हैं। तो पहले अंतर की अगर बात की जाए कि क्यों हम यहाँ पे main verbs और auxiliary verbs को अलग अलग क्लासिफिकेशन में रखते हैं, तो ये जो भी यहाँ पे हम Verbs को यूज़ करते हैं ये अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट चेंज होते हैं। कि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर सब्जेक्ट के हिसाब से हम Verbs को यूज़ करते हैं, प्लूरल हो जाते हैं तो हम उनका फॉर्म भी चेंज कर देते हैं। बट जब modal Verbs की बात आती है तो ये सभी सब्जेक्ट के अनुसार चेंज नहीं होते हैं। ध्यान रखिएगा, ये दोनों के दोनों सब्जेक्ट के अनुसार चेंज हो जाते हैं। फॉर नॉर्मली बात की जाए जैसे डू और डज का यूज़ हम करते हैं या फिर कहीं पर इज और आर लगाते हैं तो सब्जेक्ट के अनुसार लगाते हैं। वहीं पर अगर हम बात करें इन सभी Verbs की, और भी एग्जांपल हम ले सकते हैं, तो स्लीप्स या फिर स्लीप, स्लीपिंग इस तरीके से फॉर्म का यूज़ करते हैं। लेकिन कभी भी हम कैन के साथ ये सारी चीज़ें नहीं कर सकेंगे, ना, ना ही मे के साथ कर सकेंगे। इसी तरीके से हम बेसिकली अगर बात करें तो ये इसका एक इंट्रो हो जाता है जो Verbs में हमें जानना बहुत ज़रूरी होता है। जिस टॉपिक को हम कवर करेंगे अभी फ़िलहाल वो होगा हमारा modal Verbs का। modal Verbs में हम इन सभी के यूज़ और भी हैं, जैसे कि, जैसे कि ऑट टू होता है एक, मस्ट की बात कर लें, एक यूज टू होता है, इन सभी को हम कवर करते हैं। इनके बारे में हम फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। देखते हैं पहला मॉडल verb कैन। तो कैन के लिए बात करें अगर, तो कैन का यूज़ पावर, शक्ति, एबिलिटी, क्षमता, कैपेसिटी, परमिशन, अनुमति को बताने के लिए किया जाता है। एग्जाम्पल्स देखते हैं कुछ। जैसे पहले लिखा मैंने कि she can solve this problem, she can solve this problem. यहाँ पे वह ध्यान देंगे कैन. नॉर्मली हम सी के साथ जब यूज़ करते हैं किसी verb को तो जानते हैं कि उसका सिंगुलर फॉर्म यूज़ करते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा model Verbs में ये चीज़ें की समस्या नहीं रहती है। यहाँ पे हमें इसके फॉर्म को चेंज करने की आवश्यकता नहीं होती है। इसके मीनिंग पे जाएँ तो वो ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकती है। तो यहाँ पे बात हो रही है किस चीज़ की भाई, यहाँ पे बात हो रही है एबिलिटी की, उसकी क्षमता की बात की जा रही है कि वो इस समस्या को सॉल्व कर सकती है। दूसरा, I can lift hundred K G, कि मैं सौ किलो वजन उठा सकता हूँ। तो यहाँ पे बात की जा रही है भले ही कैन से, तो यहाँ पे बात की जा रही है एक्चुअली में कैपेसिटी की या फिर पावर की, किसी तरीके की शक्ति या फिर क्षमता को दर्शाया जाए तब हम वहाँ पे कैन लगा रहे हैं। तीसरा, he can read without glasses, कि वो ग्लासेस के बगैर, चश्मे के बगैर पढ़ सकता है। तो यहाँ पे भी अगर देखा जाए तो एक प्रकार से क्षमता है, एबिलिटी को दर्शाने के लिए, बताने के लिए हम यहाँ पे कैन का यूज़ कर रहे हैं। फोर्थ है कैन यू स्पीक इंग्लिश, कि क्या आप इंग्लिश बोल सकते हैं। तो यहाँ पे एक प्रकार से प्रश्न किया जा रहा है, तब भी हम कैन का यूज़ कर रहे हैं। हालांकि देखा जाए तो यहाँ पे अगर इस इंग्लिश बोलने की बात की जा रही है तो ये एक प्रकार से यहाँ पे भी आपकी एबिलिटी ही पूछी जा रही है। यू कैन सिट नाउ, अब यहाँ पे किसी तरीके की कोई आपको क्षमता नहीं बताया जा रहा है कि बैठना कोई बहुत बड़ी बात है या क्षमता को दर्शाता है। यहाँ पे एक्चुअली में बोला जा रहा है कि आप बैठ सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आपको अनुमति देने की बात की जा रही है, परमिशन की बात की जा रही है इसमें। यू कैन सिट नाउ, तो परमिशन के लिए भी हमने कैन का यूज़ किया। इधर बात करें अगर you can park your car, आप अपनी गाड़ी को, अपनी कार को यहाँ पे पार्क कर सकते हैं। तो ये एक प्रकार से यहाँ पे भी कोई क्षमता, कैपेसिटी, एबिलिटी की बात नहीं की जा रही है, बल्कि यहाँ पे बात की जा रही है परमिशन देने की कि आपकी ये जगह तो नहीं है लेकिन आप पार्क कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको परमिशन के लिए कोई कहेगा। दे कैन स्पीक फ्रेंच, अब यहाँ पे फ्रेंच बोलना बिल्कुल यहाँ पे एक एबिलिटी वाली बात आ जाती है इसमें कि एक क्षमता है उसकी या उनकी बात करें, जो भी ये बोल सकता है, तो ये क्षमता की बात आती है इसमें। तो इस तरीके से हम कैन का यूज़ देखते हैं। कैन के बाद देखते हैं हम यूज़ मे का। मे के यूज़ की बात करें तो परमिशन, पॉसिबिलिटी, विश, डिज़ायर या फिर ब्लेसिंग्स देने के लिए या उनके अर्थ में हम मे का यूज़ करते हैं। यहाँ पे भी परमिशन मेनली यहाँ पे यूज़ किया जाता था। जैसे एग्जांपल के तौर पे देखें अगर हम, may I borrow your phone, कि क्या मैं आपका फ़ोन उधार ले सकता हूँ। तो यहाँ पे एक प्रकार से परमिशन ली जा रही है किसी से कि क्या मैं ऐसा कर सकता हूँ कि नहीं। यहाँ पे हिंदी में इसका मतलब तो कैन की तरह ही निकलता है, सकता है, बट यहाँ पे यूज़ इसका थोड़ा अलग तरीके से किया जाता है। अब देखेंगे कि मे का यूज़ आप बचपन से करते आते हैं, जैसे कि हम बोलते ही हैं मे आई कम इन वगैरह, तो वैसे ही इसमें परमिशन के लिए मेनली इसका यूज़ किया जाता है। इसके अलावा पॉसिबिलिटीज़ और विश या फिर डिज़ायर के लिए। सेंटेंस देखें जैसे you may go to the airport, कि आप एयरपोर्ट जा सकते हैं। ये भी एक प्रकार की अनुमति ही दी जा रही है जब किसी को, तब के लिए हम ऐसा बोलेंगे।
She may attend the meeting, कि वो मीटिंग अटेंड कर सकती है। तो यहाँ पे ये कोई क्षमता या फिर कैपेसिटी पावर की तो बात नहीं कर रहे, यहाँ पे बात की जा रही है उसको अनुमति देने की। आलोक में पास दिस ईयर, कि आलोक इस साल पास हो सकता है। तो यहाँ पे भी उसकी क्षमता से ज़्यादा अगर बात की जाए तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी की बात की जा रही है। कैन लगा देंगे तब हम इसमें हाँ बिल्कुल पॉसिबिलिटी से हट के बात बन जाएगी, वहाँ पे कैपेसिटी या फिर एबिलिटी की बात आ जाएगी। लेकिन अगर मे यूज़ किया है तो इसका मतलब निकलेगा कि ये एक्चुअली में पॉसिबिलिटी की बात कर रहा है, संभावना की बात की जा रही है। वहीं पे बात करें अगर मे गॉड हेल्प यू, कि भगवान आपकी मदद करे, तो ये यहाँ पे भी मे का यूज़ किया गया है। और यहाँ पे अब ये परमिशन या पॉसिबिलिटी नहीं है, बल्कि एक प्रकार की विश या फिर डिज़ायर, एक कामना जिसको हम कह सकते हैं, वो कही जा रही है कि भगवान आपकी मदद करे। मे यू लिव लॉन्ग, जैसे ये कहा गया कि आप ज़्यादा जिए, जैसे कि एक आशीर्वाद दिया जाता है। और मे ही सक्सेस इन लाइफ, कि आप जीवन में सफल हों। तो एक प्रकार की डिज़ायर है, कामना है, तब भी हम यहाँ पे कैन या फिर कैन का यूज़ ना करके मे का यूज़ कर रहे हैं। इट मे रेन टुडे, जैसे नॉर्मली ये सेंटेंस बहुत ज़्यादा पहले यूज़ हुआ करता था, जो एक्चुअली पॉसिबिलिटी को दर्शाता है कि शायद आज वर्षा हो सकती है। अब यहाँ पे मेन जो मे का यूज़ है संभावना के लिए जब किया जाता है तो संभावना यहाँ पे जब 50% या उससे अधिक होती है तब के लिए हम मे का यूज़ करते हैं। हालांकि आगे हम देखेंगे अभी एक माइट इसी का ही पास्ट फॉर्म आएगा, तो इसका यूज़ भी मुख्यतः संभावना के लिए किया जाता है, लेकिन वहाँ पे संभावना 50% या फिर बहुत कम होती है तब के लिए हम ही यूज़ करते हैं। नॉर्मली जब भी ध्यान रखिएगा मे का यूज़ अगर संभावना के लिए किया जाए तो संभावना वहाँ पर 50% से अधिक मानी जाती है। तो ये इसका मुख्य यूज़ है, इसका परमिशन, पॉसिबिलिटी, विश, डिजायर या फिर ब्लेसिंग्स। ये कुछ इसके एग्जाम्पल्स हैं। इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हमें मिलते हैं एग्जाम में वो फिलर्स के तौर पे मिलते हैं, इसमें से स्पॉटिंग एरर के बहुत कम क्वेश्चन बन पाते हैं। नेक्स्ट model Verbs है हमारा मस्ट। मस्ट का यूज़ कंपल्शन या बाध्यता, ऑर्डर, कमांड, निर्देश या स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को बताने के लिए किया जाता है। मस्ट एक्चुअली मैं यहाँ पे जैसे बात की जाए कंपल्सन, जो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं जिसके लिए आपको दबाव डाला जाए कि आपको ये करना ही पड़ेगा, उस ऐसे सेंटेंसेस के अर्थ में ऑर्डर या कमांड जहाँ पे कोई आपको निर्देश दिया जा रहा है जिसको आपको पालन करना ही हो वहाँ पर, या फिर एक ऐसी संभावना जो कि बिल्कुल तय ही है, होना ही है, या अधिक संभावना दर्शाने के लिए ही हम मस्ट का यूज़ करते हैं। कुछ सेंटेंसेस देखते हैं, जैसे कि you must do as you are told, यहाँ पे हमने मस्ट का यूज़ किया है। You must do as you are told, आप वही कीजिए जो आपसे कहा गया है। तो ये एक प्रकार से ये बाध्यता को दर्शाता है, इसलिए हमने यहाँ पे सेंटेंस में मस्ट का यूज़ देखा। सेकेंड है people must help the poor.
People must help the poor. तो यहाँ पे बात की जाए, अगर अर्थ अर्थ की बात की जाए तो लोगों को गरीब की, गरीबों की मदद करनी चाहिए, इस तरीके से इसका अर्थ कुछ निकलेगा। यहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो मस्ट का जो यूज़ होता है वो एक्चुअली हमें बाध्यता के लिए बताया जा रहा है कि हमको ऐसा करना ही चाहिए, करना होता है। You must apologise for your mistake, आपको अपनी गलती की माफ़ी मांग लेनी चाहिए। तो यहाँ पे भी हम देख रहे हैं कि एक बाध्यता वाली बात आती है यहाँ पर, इसलिए हमने मस्ट का यूज़ किया हुआ है। We must respect our elders, ये भी एकदम ज़रूरी हमारा जो कर्तव्य वाली बात है, जहाँ पे हमको बिल्कुल कोई कार्य करना ही होगा, वहाँ पर भी हम या फिर बाध्यता आती है जहाँ पर हम वहाँ पे मस्ट का यूज़ देख रहे हैं। इसके बाद अगर बात करें कि all students must attend the class, तो all students must attend the class, कि सभी स्टूडेंट्स को क्लासेस को अटेंड करना ही होगा या करना ही चाहिए। यहाँ पे भी बाध्यता की ये बात आती है। Mister Sharma must be seventy now, तो यहाँ पे बात करें अगर कहा जा रहा है कि मिस्टर शर्मा सत्तर के तो होंगे ही, तो यहाँ पे मस्ट का जो यूज़ है बाध्यता के तौर पे नहीं बल्कि एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी, अधिक से अधिक संभावना के लिए किया जा रहा है। इसके अलावा मस्ट के और भी यूजेस हैं, जैसे कि अगर बात करें फॉर्म्स की तो मस्ट को verb के फर्स्ट फॉर्म के साथ यूज़ किया जाता है, जैसे कि अभी हमने सेंटेंसेस में देखा भी, यहाँ पे मस्ट do या फिर मस्ट हेल्प यूज़ किया जा रहा है। मस्ट के साथ बी लगा करके भी हम यूज़ करते हैं, हालांकि इसके दो तरीके हैं और यहाँ पे जो मैंने लिखा है वो verb के साथ आईएनजी फॉर्म यूज़ करके भी हम कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि हम बोलते हैं ही मस्ट बी जोकिंग, कि वो मजाक ही कर रहा होगा। यहाँ पे भी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को ही दर्शाया जा रहा है और कुछ इस तरीके से फॉर्मेट को यूज़ किया जाता है जहाँ पे बोला जाता है कि verb के साथ आईएनजी फॉर्म होता है। नेक्स्ट हमारा है कि मस्ट के साथ हम हैव और verb का थर्ड फॉर्म भी यूज़ कर सकते हैं। इसके कुछ सेंटेंस अभी हम देखते हैं। तो देखते हैं इन फॉर्मेट के हिसाब से एग्जाम्पल्स को, जैसे कि you must be an artist, यहाँ पे हमने मस्ट के साथ भी लगाया हुआ है और एन आर्टिस्ट मतलब कि एक प्रकार से हमने noun का यूज़ किया हुआ है। ये एक फॉर्मेट है जहाँ पे हम मस्ट बी के साथ noun का यूज़ करके भी संभावना को दर्शा रहे हैं। You must be an artist का यहाँ पे मतलब स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी दर्शाई जा रही है कि आप एक आर्टिस्ट या कलाकार ही होंगे। She must be cooking at home, format की अगर बात करें तो यहाँ पे हमने मस्ट बी के साथ verb की आईएनजी फॉर्म को यूज़ किया हुआ है। She must be cooking at home का अगर हम अर्थ निकालें तो वो होगा कि वो घर पर खाना ही पका रही होगी। यहाँ पर भी एक स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को दर्शाया जा रहा है। और फॉर्मेट की बात करें अगर तो हमने यहाँ पे मस्ट बी के साथ verb के आईएनजी फॉर्म को भी यूज़ किया हुआ है। नेक्स्ट सेंटेंस है he must be coming tomorrow. He must be coming tomorrow, वो कल आ रहा होगा। यहाँ पे भी एक संभावना को ही दर्शाया जा रहा है। नेक्स्ट है जैसे Rakesh must have gone to home, यहाँ पे मस्ट के साथ हमने हैव और फिर verb के थर्ड फॉर्म को यूज़ किया हुआ है। Rakesh must have gone to home, यहाँ पे भी संभावना ही है, कुछ इस तरीके से इसका अर्थ निकलेगा कि राकेश घर जा चुका होगा। संभावना ही है कि राकेश घर जा चुका होगा।
और नेक्स्ट है जैसे soldiers must obey their commanders, तो यहाँ पे नॉर्मली हमने मस्ट को अकेला यूज़ किया हुआ है और ये एक प्रकार की बाध्यता को दर्शाता है। तो इस तरीके से मस्ट के डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट के हिसाब से अलग अलग यूज़ हैं। लेकिन अगर अर्थ की बात करें तो सिर्फ हमारे पास कंपल्शन, ऑर्डर या फिर स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी ही हमें मस्ट के अर्थ में देखने मिलती है। नेक्स्ट हमारा model Verbs है ऑट टू। ऑट टू का यूज़ मॉरल ड्यूटी, नैतिक कर्तव्य या फिर सलाह को बताने के लिए किया जाता है। मॉरल ड्यूटी या नैतिक कर्तव्य या नैतिक दायित्वों से मतलब है कि जो काम एक अच्छे इंसान को एक करना ही चाहिए। ऐसी सलाहों की बात की जाएगी यहाँ पे जो काम अगर आप करते हैं तो आपको एक अच्छा इंसान माना जाएगा, अच्छा नागरिक माना जाता है। ध्यान दें जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर we ought to respect our teachers, या ध्यान रखिएगा इसमें कि ऑट के साथ हमेशा टू लगता ही है और अर्थ लगभग इसका जो है शुड के जैसा ही होता है, चाहिए। We ought to respect our teachers, हमें अपने शिक्षकों के रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो यहाँ पे अगर शुड लगा दिया जाए तब भी कोई समस्या नहीं है, ऑप्शन के हिसाब से हमें काम करना होता है। लेकिन अगर ऑट टू ऑप्शन में है और जो हमारा सेंटेंस का अर्थ निकलता है वो थोड़ा सा नैतिक कर्तव्यों या नैतिक दायित्वों से ज़्यादा जुड़ता है कि ऐसा कुछ है जिस सलाह को अगर हम माने और ना माने उससे कि क्या कोई अर्थ बदल जाता है। उदाहरण के लिए जैसे यहाँ पे अगर हमने शुड लगाया कि we should respect our teachers, तो शुड एक ऐसा अर्थ देता है हमें जहाँ पे हम अगर नहीं मानेंगे या मानेंगे वो हमारे ऊपर है, उस सलाह का जो भी इम्पैक्ट होगा वो ऐसे माना जाएगा। लेकिन अगर हम ऑट टू यूज़ करते हैं तो सलाह को हमें मानना ही होगा, ऐसा समझिएगा कि वो अगर हम सलाह को नहीं मानते हैं तो हमें एक अच्छा इंसान या फिर अच्छा नागरिक नहीं समझा जाएगा। और जैसे कि we ought to follow the traffic rules, अब अगर बात करें इसके लिए तो ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा। ऑट टू लगा के हमने बात की कि ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करना चाहिए, आप नहीं कीजिए ठीक है आपको फ़ाइन लगेगा, तो कहीं ना कहीं उसका एक अर्थ निकल के आएगा जो वो आप समझ जाएंगे कि नैतिक कर्तव्यों से क्यों जुड़ा हुआ है। You ought to help your friends, अब यहाँ पे ये कोई नैतिक कर्तव्य तो नहीं है बल्कि एक सलाह है, आप मानिए ना मानिए कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आप मानेंगे कि अगर आप अच्छे दोस्त हैं तो आपको अपने दोस्त की मदद करनी चाहिए, इसलिए ये कहीं ना कहीं ऑट टू के साथ इस सेंटेंस का मीनिंग ज़्यादा बढ़िया बनेगा। You ought not to smoke, ought not to यहाँ पे बताया गया है, ये भी एक प्रकार की सलाह ही दी जा रही है जहाँ पे बोला जा रहा है कि आपको स्मोक नहीं करना चाहिए। Children ought not to watch TV so long, बच्चों को ज़्यादा देर तक टीवी नहीं देखना चाहिए, तो यहाँ पे भी एक सलाह दी जा रही है ऑट not to के साथ कि नहीं देखना चाहिए, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ज़्यादा देर टीवी देखेंगे तो उसके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स आएंगे, कुछ इस तरीके से इनकी मीनिंग में निकलते हैं। ध्यान रखिएगा ऑट टू और शुड का यूज़ बहुत करीब होता है, ऑप्शंस के हिसाब से हमें काम करना है और थोड़ा सा ध्यान रखना है कि यहाँ पे मॉरल ऑब्लिगेशंस या मॉरल ड्यूटीज़ के अर्थ अगर निकलता है और ऑप्शन में ऑट टू है तो बिल्कुल ऑट टू ही लगाइएगा।
नेक्स्ट model Verb है यूज टू। यूज टू का यूज़ भूतकाल की आदतों, बीते समय की आदतों को बताने के लिए किया जाता है। ऐसी आदतों की बात की जाती है इसमें जो हम पहले किया करते थे लेकिन अब नहीं करते। एग्जाम्पल के तौर पे we use to meet daily, कि हम पहले रोज़ मिला करते थे। यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान में रखनी होती है कि यूज़ टू के बाद जो verb यूज़ होती है वो फर्स्ट फॉर्म में ही यूज़ होती है, verb की फर्स्ट फॉर्म ही यूज़ की जाती है। There use to be a banyan tree, कि वहाँ पर एक बनियन ट्री हुआ करता था। यहाँ पे भी एक्चुअली आदत तो नहीं बताई जा रही, लेकिन ऐसी चीज़ की बात की जा रही है जो पहले हुआ करती थी और अब बदल गई है, इसलिए यहाँ पर यूज़ टू का यूज़ किया गया है। और अभी भी यहाँ पे देखिएगा कि बी का ही यूज़ किया गया। नेक्स्ट है I use to play cricket when I was fifteen, कि जब मैं पंद्रह का था या पंद्रह साल का था तब मैं क्रिकेट खेला करता था। पुरानी एक आदत को बताने के लिए हम यहाँ पर यूज़ टू का यूज़ कर रहे हैं। लेकिन जैसे कि हम इसका नेगेटिव फॉर्म बनाते हैं तो नेगेटिव फॉर्म में ध्यान रखिएगा दो तरीके से इसमें नेगेटिव फॉर्म बनाए जा सकते हैं कि वी डिड नॉट, जैसे कि इसी सेंटेंस को जब मैंने नेगेटिव फॉर्म में कन्वर्ट किया, we use to meet daily, we did not use, we did not use to meet daily, ये भी सही हो जाएगा हमारा फॉर्म, और we use not to meet daily, ये भी हमारा फॉर्म सही हो जाता है। और ध्यान रखिएगा इसका कभी भी यूज टू को प्रेजेंट फॉर्म की या प्रेजेंट टेंस की आदतों को बताने के लिए यूज़ नहीं किया जा सकता। मेरे कहने का मतलब ये है कि हम कभी भी यूजेस टू करके सेंटेंस को कभी नहीं बनाएंगे, और इन केस अगर कभी ऑप्शन में आता भी है तो ये हमेशा गलत माना जाएगा। यूज टू को इसी तरीके से और इसी फॉर्म में ही यूज़ किया जाता है। और थोड़ा ध्यान रखिएगा कि नेगेटिव को इसको दो तरीके से उपयोग किया जा सकता है, डिड नॉट यूज़ और यूज्ड नॉट टू। तो चलिए देखते हैं जो model Verbs को भी हमने डिस्कस किया है उसके हिसाब से कुछ फिल इन द ब्लैंक्स के क्वेश्चंस, बहुत ही सरल से क्वेश्चंस, जस्ट कि टेस्ट योर सेल्फ, अपने आप को चेक करने के लिए मैंने कुछ क्वेश्चंस ऐसे बनाए हैं। ऑप्शन के हिसाब से हम देखेंगे तो ऑप्शंस हमारे वही होंगे जो भी हमने टॉपिक को डिस्कस किया है, जैसे कि कैन, मे, यूज टू या फिर ऑट टू या फिर must. She dash play piano, कि वो पियानो बजा सकते हैं। यहाँ पे बात की जाए अगर ऑप्शंस के हिसाब से तो ये एक प्रकार की क्षमता को दर्शाता है, क्योंकि पियानो बजाना क्षमता को दर्शाता है। ऐसी स्थिति में हम यहाँ पे कैन या मे में कंफ्यूज नहीं हो, बल्कि यहाँ पे हम बात करें तो कैन लगा सकते हैं, शी कैन प्ले पियानो। यहाँ पे हम ध्यान रखें कि कैन जो है वो क्षमता को भी दर्शाता है, इसलिए यहाँ पे कैन लगा दिया हमने। स्मोकिंग डैश कॉज कैंसर, अब यहाँ पे कंफ्यूजन अगर हम रखें कैन और मे की, क्योंकि must cause cancer, ought to या यूज टू, ये सारे ऑप्शंस वैसे ही गलत हो जाएंगे। कंफ्यूजन हो सकती है कैन और मे की, तो कैन यहाँ पे एकदम सही होगा, मे यहाँ पे संभावना को दर्शा देगा जो कि गलत हो जाएगा, इसलिए smoking can cause, sorry smoking can cause cancer यहाँ पे एकदम परफेक्ट आंसर होगा कि स्मोकिंग से कैंसर हो सकता है।
How dash I help you, how dash I help you, तो how can I help you भी सही लगता है और how may I help you भी सही लगता है, लेकिन जब हम कैन लगाएंगे तो वो थोड़ा सा रूड लगता है और मे एक्चुअली में थोड़ा ज़्यादा पोलाइट, एक निवेदन, अच्छा सही निवेदन या फिर विनम्र निवेदन को दर्शाता है, इसलिए हम यहाँ पे मे का यूज़ करेंगे। How may I help you. Ajay dash live here, अब यहाँ पे अजय कैन लिव हेयर, ये कोई क्षमता तो है नहीं। अजय मे लिव हेयर, संभावना की भी बात नहीं आती है, और ऑट टू और मस्ट भी यहाँ पे बिल्कुल सही ऑप्शन नहीं बनता है। तो जो ऑप्शन यहाँ पे सही बनता है वो होता है यूज टू, जो कि एक बीते समय की किसी बात को या फिर आदत को दर्शाता है। Ajay use to live here मतलब अजय यहाँ पर रहा करता था। My father dash be your boss, अब यहाँ पे my father can be your boss, my father may be your boss, my father ought to your boss, ये सभी ऑप्शंस के हिसाब से चलें तो मस्ट यहाँ पे ज़्यादा सही मीनिंग देता है। My father must be your boss, संभावना, स्ट्रॉन्ग संभावना या स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी को दर्शाता है must. I think you dash rest a while, कि मुझे लगता है कि तुम्हें थोड़ा आराम करना चाहिए, एक सलाह दी जा रही है। I think you dash rest a while. Option के हिसाब से चलें तो हमें यहाँ पे I think you can rest, I think you must rest, I think you may rest, तीनों ही सही लग सकते हैं, लेकिन I think you must rest actually में यहाँ पे परफेक्ट होगा कि तुम्हें थोड़ा आराम करना चाहिए। यहाँ पे सलाह दी जा रही है और ऐसी सलाह दी जा रही है जो मानना सही रहेगा या थोड़ा सा दबाव डाला जा रहा है जिस सलाह पर। आगे बढ़ते हैं। You dash eat your meal, आपको आपका खाना खा लेना चाहिए। तो यहाँ पर भी सलाह दी जा रही है और खाना क्योंकि ज़रूरी चीज़ होती है इसलिए यहाँ पर मस्ट एकदम सही होगा। You dash call me any time, आप मुझे कभी भी कॉल कर सकते हैं। हालांकि मीनिंग तो ऐसे ही निकलती है कि you can call me any time, लेकिन अगर हम यहाँ पे मी लगाते हैं तो ये पोलाइट कही गई बात होगी, विनम्रता से कही गई बात होगी कि आप हमें कभी भी कॉल कर सकते हैं, संभावना भी दर्शा सकता है इसमें। I dash swim here, यहाँ पे भी I can swim here, यहाँ पे एक तरह से क्षमता को दर्शा सकता है कि I can swim here, किसी तरीके की पावर या एबिलिटी को दर्शा सकता है कि मैं यहाँ पर तैर सकता हूँ। You dash ask him for advice, आपको उससे सलाह के लिए पूछ लेना चाहिए या एक सलाह ले लेनी चाहिए। तो you may ask him और you can ask him, you ought to ask him, इस तरीके से तीन ऑप्शंस हमें लग सकते हैं, लेकिन you may ask him यहाँ पे ज़्यादा बेटर होगा। You may ask him for advice कि आप उससे सहायता या फिर सलाह के लिए पूछ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे एक विनम्र निवेदन भी बात में दर्शा रहा है या फिर उसका अर्थ निकलता है। You dash apply for this job, you can apply for this job, you may apply for this job या you must apply for this job. तो यहाँ पे क्योंकि जॉब के लिए आपको क्राइटेरिया देखना होता है, क्षमता देखनी होती है, आपकी एबिलिटीज़ देखनी होती है, इसलिए यहाँ पे कैन लगाना सही होगा। तो ये एकदम सरल से कुछ एग्जाम्पल्स मैंने लिए हैं, एकदम आसान, ताकि थोड़े कॉन्सेप्ट जो हमें हमने देखे हैं अभी वो क्लियर हो जाए। ध्यान रखिएगा इसके लिए भी साथ साथ हर एक model Verbs का एक अपना एक डिफरेंट यूज़ होता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं जैसे कि कैन में भी हम संभावना और मे में भी संभावना दिखा सकते हैं, कैन से भी हम एक प्रकार से निवेदन कर सकते हैं, लेकिन उसका जो निवेदन होगा कैन के जरिए अगर हम सेंटेंसेस बनाते हैं थोड़ा सा रूड माना जाता है। मे जो होता है ज़्यादा पोलाइट माना जाता है। मस्ट और ऑट टू में भी कन्फ्यूजन हो सकता है क्योंकि दोनों के लगभग अर्थ एक जैसे निकलते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा मस्ट जो होता है वो ज़्यादा दबाव डालता है, संभावना की भी बात करेगा तो ज़्यादा संभावना को दर्शाता है। यूज टू तो बिल्कुल आसान है, पुरानी आदतों को बताने के लिए हम उपयोग करते हैं, और ऑट टू नैतिक कर्तव्यों से जुड़ी हुई चीज़ों के लिए हम देखते हैं। हम इससे भी और भी model Verbs हैं, ये तो अभी आधे ही हमारे हुए हैं, और अगले जो भी वीडियो आएगा हम उसमें और बचे हुए model Verbs को कवर करेंगे और साथ ही देखेंगे इससे जुड़े हुए एमसीक्यूज़ को। तब तक के लिए धन्यवाद।